जो पहले बाइंग वगैरह करेंगे ना मार्केट उसको पहले ट्रैप कर ले। यहाँ पे देखिए अपना प्रॉफिट बहुत अच्छा यहाँ पे चलने लगा है। और हेलो गाइस, तो मार्केट देखिए फ्लैट ओपन दे रहा है। अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, मार्केट में कंफ्यूजन है थोड़ा सा। क्यों कंफ्यूजन है? क्योंकि देखिए ऊपर के साइड सेलर का एसएल, नीचे के साइड बायर्स का एसएल। अब जब दोनों साइड एसएल रहता है ना तो मार्केट क्या करता है, कभी ऊपर गया कभी नीचे गया, तो इस तरह का मोमेंटम करते रहता है। मार्केट थोड़ा मोड़ा गैप अप ओपन कर देता है या फिर गैप डाउन ओपन कर देता, तो डिसीजन बनाने में आसानी होता। तो अभी अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम, मार्केट में वेट करेंगे, किसी भी एक साइड एसएल क्लियर कर दे मार्केट, या तो पहले सेलर को निकाल दे या फिर बायर्स को निकाल दे। जिसको मार्केट पहले निकाल देगा उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे ट्रेड बना लेंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे देखिए मार्केट कल की तरह ओपन होते ही सेलिंग में जाना शुरू कर दिया। तो देखिए यहाँ पे बाइंग साइड का ट्रेड बनाया जा सकता है, लेकिन दिक्कत क्या है कि आसपास एक राउंड लेवल है। बहुत बार मार्केट क्या करता है, भाग तो जाता है, लेकिन बहुत बार थोड़ा मोड़ा अपसाइड का मोमेंटम क्या फिर से गिरावट कर देता है, क्योंकि राउंड लेवल के आसपास जब मार्केट सपोर्ट लेके जाने का कोशिश करता है ना तो बायर्स एक्टिव होता है। तो यही दिक्कत है। अदरवाइज़ यहाँ पे एक बाइंग साइड का ट्रेड बनाया जा सकता है। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, जो पहले बाइंग वगैरह करेंगे ना मार्केट उसको पहले ट्रैप कर ले, उसके बाद हम यहाँ पे ट्रेड बनाने का कोशिश करेंगे। सेलिंग क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि देखिए मार्केट कल भी इसी तरह का चार्ट बनाया था, तो फिर से वो सेलिंग में जाए ना उसमें थोड़ा कॉन्फिडेंट कम आ रहा है, इसलिए थोड़ा वेट कर रहा हूँ मैं। अदरवाइज सेलिंग करने का भी कर लेते अगर कल की तरह चार्ट रिपीट ना किया होता तो। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए हमने एंट्री बना लिया है, बाई किया फोर्टी थ्री सेवन हंड्रेड का सी ई। अब देखिए यहाँ पे रिस्क तो है कि मार्केट फिर से अगर लो वगैरह ब्रेकडाउन किया ना तो फिर देखिए ये फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड का लेवल है, इसका भी ब्रेकडाउन कर देगा। अदरवाइज मार्केट को अगर ऊपर निकालना है ना तो यहाँ से एक अपसाइड का मोमेंटम हमें दिखा सकता है। हमने यहाँ पे बाइंग साइड का position क्यों बनाया वो बात कर लेते हैं। देखिए सेलिंग का प्लान था, सेलिंग क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि मार्केट देखिए सेम चार्ट रिपीट कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे बाइंग हमने क्यों किया? क्योंकि मार्केट ओपन होते ही सेलिंग में आया, ब्रेकडाउन वगैरह भी कर दिया। निफ्टी भी अच्छा खासा नेगेटिव साइड का मोमेंटम कर दिया, वो भी कहीं ना कहीं सपोर्ट के आसपास आया हुआ। तो अब देखिए कोई यहाँ पे बाइंग किया होगा ना तो वो कैंडल देख के या फिर ब्रेकडाउन वगैरह देख के वो मार्केट से निकल गया हो, वो नीचे के साइड हमें बायर्स का एसएल मिलेगा नहीं। बाकी जो ऊपर के साइड सेलर है ना वो कहीं ना कहीं अभी भी मार्केट में होंगे, तो उनको टारगेट करते हुए हमने यहाँ पे बाइंग साइड का position बना लिया। बाकी इस ट्रेड में जो अपना रिस्क रहने वाला वो सात सौ आठ सौ रुपये के आसपास का रिस्क रहेगा और प्रॉफिट भी हम सात सौ आठ सौ जैसा मार्केट के मोमेंटम के अकॉर्डिंग मिलेगा लेने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो अभी देखिए अपना position कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत प्रॉफिट में आ गया। वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता नहीं होता। मोमेंटम ठीक है, बट लो वगैरह फिर से अगर ब्रेकडाउन किया ना तो यहाँ पे थोड़ा रिस्क होगा, क्योंकि होता क्या है कि देखिए राउंड लेवल के आसपास से थोड़ा मोड़ा सपोर्ट लिया ऊपर निकला ना तो यहाँ पे बायर्स तुरंत एक्टिव होने का कोशिश करते हैं। यही एक प्रॉब्लम है, इसके अलावा और कोई दिक्कत मेरे को नज़र नहीं आ रहा। बाकी ठीक है, वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता नहीं होता। रिस्क तो चारों तरफ है, बस अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग हमें ट्रेड करना होता है। यहाँ पे देखिए मार्केट में बहुत अच्छा मोमेंटम आया और अपना प्रॉफिट बढ़कर देखे तो 400 के आसपास चलना शुरू हो चुका है। जस्ट वेट करते हैं, मार्केट में बहुत ही तेज़ मोमेंटम आया है, कंटिन्यू मिलेगा, बहुत अच्छा हमें एक प्रॉफिट देखने मिलेगा यहाँ पे।
कैंडल वगैरह भी ठीक ठाक बनाया, निफ्टी भी रिकवरी दिखा रहा है, स्ट्रॉन्ग कैंडल बना दिया निफ्टी भी। तो जस्ट वेट करते हैं आराम से। देखिए सही जगह एंट्री लेने से ना यही एक बेनिफिट मिलता है कि हमें प्रॉफिट बहुत जल्दी मिल जाता है, मार्केट से निकल जाना पड़ता है, ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता अगर अच्छा जगह एंट्री हो गया तो, ठीक है। लगभग हम टारगेट के आसपास ट्रेड कर रहे हैं, छः सौ साढ़े छः सौ के आसपास प्रॉफिट चल रहा है और कैंडल भी बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का बना रहा है BankNifty. तो वेट करते हैं, चलिए अपना टारगेट यहाँ पे मिल चुका है तो जस्ट एग्जिट कर देंगे, थोड़ा सा वेट करते हैं। टारगेट देखिए यहाँ पे अपना मिल चुका है, हम जस्ट वेट कर रहे हैं कि मार्केट में कैंडल थोड़ा स्ट्रॉन्ग है तो एक दो कैंडल और मिल जाए ना तो एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे बना सकते हैं, इसलिए यहाँ पे वेट कर रहे हैं। बाकी एग्जिट करना चाहे तो यहाँ पे एग्जिट भी कर सकते हैं, हम रिस्क ले रहे हैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग और देखते हैं कैंडल वगैरह स्ट्रॉन्ग बना है इसलिए भी रिस्क ले रहे हैं। फिर से प्रॉफिट चलना शुरू हो गया। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए हमने trade एग्जिट कर दिया और जो हमने प्रॉफिट बुक किया आठ सौ चालीस रुपये के आसपास का हमने प्रॉफिट बुक किया, बहुत जल्दी टारगेट मिल गया। पोजीशन कब बनाया था, नौ बज के बीस में, नौ बज के उनतीस में हमने एग्जिट कर दिया, बहुत जल्दी टारगेट मिल गया क्योंकि मोमेंटम बहुत ही फास्ट मिल गया और अपना एंट्री भी बहुत अच्छी जगह पे कर लिया, इसलिए हमें जल्दी टारगेट देखने मिला। अब देखिए ऑप्शन बाइंग में एंट्री इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि थोड़ा मोड़ा अगर हम वेट करते हैं ना कि ब्रेकआउट के बाद एंट्री वगैरह बनाएंगे इस वाले कैंडल में, तो मे भी अभी भी हमें मार्केट में बैठ के वेट करना पड़ता और इतना जल्दी आसानी से टारगेट मिलता नहीं। तो हमने पहले रिस्क लिया इसलिए हमें रिवॉर्ड भी अच्छा मिला और जल्दी से रिवॉर्ड मिल गया, ठीक है। अब बात करते हैं हमने यहाँ पे बाइंग साइड का पोजीशन क्यों बनाया था अपना सेलिंग साइड का प्लान को छोड़ के, ठीक है। देखिए यहाँ पे अपना सेलिंग साइड का प्लान था, हमने कल रात वाले वीडियो में डिस्कस किया था प्लान वाले वीडियो में। मार्केट क्या किया देखिए ओपन होते ही यहाँ से गिरना शुरू कर दिया, ठीक है। अब देखिए जो भी एसएल वगैरह था यहाँ पे क्या हुआ, एक ही कैंडल में दो कैंडल में ब्रेकडाउन के बाद यहाँ पे बायर्स वगैरह निकल गया हुआ, ठीक है। बाकी रिस्क भी था यहाँ पे बाइंग साइड का, रिस्क यही था कि यहाँ पे फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड का लेवल था, लेकिन मार्केट में देखिए सेंटीमेंट काम करता है। क्या होता है कि मार्केट जब लेवल वगैरह का ब्रेकडाउन कर देता है ना तो बायर्स को पहले ना ब्रेकडाउन दिखता है, वो सपोर्ट बाद में देखेगा, उसको दिखेगा कि पहले लेवल का ब्रेकडाउन हुआ, पहले मैं सेल करता हूँ, बाकी बाइंग अभी नहीं करेगा, ठीक है, उसको डर लगेगा बाइंग करने में। तो हमने क्या किया, यहाँ पे रिस्क लेके बाइंग साइड का पोजीशन बनाया, जो क्लोजिंग प्राइस के आसपास जो सेलर रहते वो अभी भी मार्केट में बैठे हुए थे, उनको टारगेट करते हुए हमने यहाँ पे बाइंग साइड का पोजीशन बना लिया और एक बहुत अच्छा हमें मोमेंटम यहाँ पे देखने मिला, ठीक है। तो सिंपल सा लॉजिक, जिस तरह से हम हमेशा ट्रेड करते हैं उसी लॉजिक के साथ ट्रेड किया और एक अच्छा डिसेंट सा प्रॉफिट हमने बुक किया, ठीक है। तो ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।